हेलो एवरीवन, आज हम class 10th science के lesson no 3 के exercise के क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। ठीक है, तो इसमें देखिए पहला क्वेश्चन कहता है which of the following pair will give displacement reaction, कि इनमें से कौन सा पेयर है जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को शो करेगा। तो देखो सोडियम क्लोराइड और copper metal, magnesium chloride solution और aluminium metal, iron sulphate solution और सिल्वर मेटल, सिल्वर नाइट्रेट और कॉपर मेटल। तो इन सभी में अगर हम देखें तो देखो ये पहले तीन जो ऑप्शन है ए बी सी, इन सभी के अंदर जो हमारे पास कंपाउंड है ये कंपाउंड इसमें और जो आगे दे रखा है जैसे कॉपर दे रखा है, कॉपर जो है इन सबसे कम रिएक्टिव है, NaCl से, सोडियम से कम रिएक्टिव है, मैग्नीशियम से एल्यूमिनियम कम रिएक्टिव है, आयरन से सिल्वर कम रिएक्टिव है। तो ये इनको डिस्प्लेस नहीं कर सकते। हाँ, जो सिल्वर की बात करें यहाँ पर तो कॉपर जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव है, तो कॉपर क्या करेगा, सिल्वर को यहाँ से हटा देगा। ठीक है, तो silver nitrate and copper metal ये जो है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन शो करेंगी, क्योंकि copper is more reactive than a silver. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following method is suitable for preventing an iron frying pan from rusting. इनमें से कौन सा प्रोसेस जो अच्छा रहेगा कि कोई आयरन फ्राइंग पैन है कि उसके जंग न लगे, उसके लिए हम क्या करें। देखो ग्रीस वगैरह हम नहीं लगा सकते क्योंकि खाना वगैरह हमने बनाना, सब्जी वगैरह बनानी है उसमें, पेंट भी हम नहीं कर सकते इसमें। ठीक है, अप्लाइंग कोटिंग ऑफ जिंक ये कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था गैल्वनाइजेशन जो प्रोसेस होता है, गैल्वनाइजेशन प्रोसेस यही होता है कि जो स्टील के बने हुए आर्टिकल्स हो गए उनके ऊपर हम जिंक की कोटिंग कर देते हैं। ठीक है, जिससे उनको जंग नहीं लगता है। ये वाला भी रॉन्ग है, इसलिए हमारा जो सी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन कहता है an element react with oxygen to give a compound with high melting point, कि कोई एलिमेंट है वो रिएक्शन करता है ऑक्सीजन के साथ और एक हाई मेल्टिंग पॉइंट का कंपाउंड बनाता है। The compound is also soluble in water, जो कंपाउंड बना है वो वाटर के अंदर सोल्यूबल है। This element is likely to be, तो बताना है कि जो एलिमेंट है वो कैसा होगा। ठीक है, तो देखो कैल्शियम, कार्बन, सिलिकॉन, आयरन, तो सभी में अगर देखें तो कैल्शियम जो है वो हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, food can are coated with tin and not with zinc. जो फूड कैंस होते हैं उनको टीन के साथ कोटिंग की जाती है, जिंक के साथ क्यों नहीं की जाती इसमें? ठीक है, क्योंकि देखो जिंक जो है वो मोर रिएक्टिव है देन टीन से। ठीक है, तो ये हमारा राइट आंसर जो है सी का हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या कहता है, you are given a hammer, a battery, a bulb, wire, a switch. आपको कहता है कि ये चीज़ें दे रखी हैं, तो इसमें दो क्वेश्चन पुट कर दिए। पहला क्वेश्चन ये कहता है कि आप इन सैंपल में से मेटल और नॉन मेटल को कैसे पता करोगे। दूसरा ये कहता है कि इन टेस्ट में यानी मेटल और नॉन मेटल जो है इनमें सबसे बढ़िया जो है कौन सा तरीका रहेगा। तो देखो इसके लिए क्या किया, एक बैटरी ले ली हमने, एक सर्किट बना लिया। ठीक है, उस सर्किट के अंदर क्या किया, दोनों वायर के बीच में गैप छोड़ दिया। तो पहले में हम क्या कर रहे हैं कि इनके बीच में जो मेटल हमारे पास है, मेटल के पीसेस जो हैं उनको क्या किया, इसके ए बी के बीच में अटैच करके देख लिया। यदि मान लो ये बल्ब हमारा ग्लो कर गया तो इसका मतलब वो मेटल है। ठीक है, ग्लो नहीं किया तो इसका मतलब क्या है, वो नॉन मेटल है। दूसरा तरीका, दूसरा तरीका ये है कि हम उन आयरन पीसीज को, आयरन पीसीज की जगह हम कहें कि जो हमारे पास ये सैंपल दे रखे हैं, ठीक है, जो भी हमारे पास कुछ सैंपल दे रखे हैं, तो उनको हम क्या करें, हथौड़े से पीटने लग जाए। ठीक है, हथौड़े से पीटने लग जाएं, और अगर ये थिन शीट की फॉर्म में बन जाते हैं या फिर साउंड क्रिएट करते हैं तो इसका मतलब वो मेटल है, और अगर टूट जाते हैं तो क्या है, वो नॉन मेटल। तो दूसरे में कहता है कि कौन सा मेथड अच्छा है इनके लिए, तो इनके लिए जो दूसरा मेथड हमने बताया हथौड़े वाला जो मेथड है वो अच्छा है, क्योंकि देखो अगर उनमें ग्रेफाइट हुई तो ग्रेफाइट तो गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, और जबकि नॉन मेटल है, तो पहले वाला जो है ज़्यादा सुटेबल नहीं है, दूसरे वाला जो हैमरिंग वाला है, जो हथौड़ा मार के जो हम पता लगाए सैंपल के बारे में, वो ऑप्शन ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। व्हाट आर एम्फोटेरिक ऑक्साइड, और एग्जाम्पल बताने हैं। एम्फोटेरिक ऑक्साइड वो होते हैं metal oxide which shows both acidic and basic behaviour. ठीक है, जो एसिडिक और बेसिक बिहेवियर दोनों शो करते हैं, and react with both acids and base to produce salt and water. और एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन करके साल्ट और वाटर बनाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। एग्जाम्पल के लिए देखें तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड, ये सब एम्फोटेरिक ऑक्साइड होते हैं। ठीक है, name two metals which will displace hydrogen from dilute acid. दो मेटल के नाम बताने हैं जो डिस्प्लेस करते हैं हाइड्रोजन को डाइल्यूट एसिड के अंदर, और two metal which will not, दो मेटल जो डिस्प्लेस नहीं करते हैं इसमें। Metal like zinc, aluminium which lie above hydrogen in activity series displace hydrogen from dilute acid, यानी जिंक और एल्यूमिनियम जो एक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन से ऊपर जो मेटल लाई करती हैं वो कोई भी हम एग्जांपल बता सकते हैं इसमें, ठीक है, वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देंगे, और जो हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव है वो हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं करेंगे इसमें, जैसे कॉपर, ठीक है, सिल्वर, ये जो बिलो एक्टिविटी सीरीज में होते हैं ये डिस्प्लेस नहीं करते इसमें। यहाँ पर हम और भी एग्जाम्पल बता सकते हैं, जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ठीक है, ये सब सारे के सारे हाइड्रोजन से ऊपर हैं और इनको डिस्प्लेस कर सकते हैं। एट्थ क्वेश्चन में कहता है in the electrolytic refining of metal M, कोई मेटल है हमारे पास, उसका हम इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग कर रहे हैं, what would you take as the anode, anode की साइड आप क्या लोगे और कैथोड की साइड आप क्या लोगे, इलेक्ट्रोलाइट आप क्या लोगे। तो देखो बताया था इसमें कि एनोड की साइड हम हमेशा इम्प्योर मेटल लेंगे और उसी की प्योर मेटल हम कैथोड की साइड लेंगे इसमें, और इलेक्ट्रोलाइट solution के रूप में मेटल का साल्ट लेंगे हम, ठीक है। नेक्स्ट है Pratosh took sulphur powder on a spatula. Spatula के अंदर जो है सल्फर पाउडर ले लिया। स्पेक्चुला क्या होता है, एक छोटा सा चम्मच की तरह होता है ये, जिसको लैब के अंदर यूज किया जाता है। एंड हीटेड इट, और उसको हीट करने लग रहा है। He collected the gas evolved by inverting a test tube over it as shown in figure. तो इस प्रकार से उसने जो गैस निकल रही उसको एक टेस्ट ट्यूब के अंदर रख लिया। तो देखो क्या क्या ऑब्जर्व हुआ वहां पर। फर्स्ट क्वेश्चन में कहता है what will be the action of gas on dry litmus paper. तो ड्राई लिटमस पेपर पर गैस का क्या एक्शन होगा, मॉइस्ट लिटमस पेपर पर क्या एक्शन होगा। सेकंड में कहता है write the balance chemical equation for reaction taking place. जो ये रिएक्शन हुई है इसको बैलेंस भी करो। तो देखो there will be no action of gas on dry litmus paper. Dry litmus paper पर कोई भी एक्शन नहीं होगा। हाँ, मॉइस्ट लिटमस पेपर है तो वो ब्लू है, तो यदि वो ब्लू के अंदर रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सल्फर जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर रही तो सल्फर डाइऑक्साइड बन जाएगी। बैलेंस है हमारी ऑलरेडी, क्योंकि दो ऑक्सीजन हो गए तो दो ऑक्सीजन यहाँ, एक सल्फर यहाँ है तो एक सल्फर यहाँ हो गए, ठीक है। ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। State two ways to preventing the rusting of iron, यानी रस्टिंग ऑफ आयरन से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सारे ही इंपॉर्टेंट हैं।
तो आयरन को जंग से बचाने के लिए क्या करेंगे? पेंट करेंगे, ऑयलिंग करेंगे, ग्रीजिंग करेंगे, ठीक है, ताकि जो आयरन सरफेस है वो एयर और मॉइस्चर के कांटेक्ट में न आए। By coating zinc metal, zinc iron article को जिंक मेटल से कोट कर देंगे, जिस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? गैल्वनाइजेशन प्रोसेस बोलते हैं। इलेवेंथ का क्वेश्चन कहता है what type of oxide are formed when non metal combined with oxygen. जब नॉन मेटल ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होती हैं तो किस टाइप का ऑक्साइड बनता है? तो देखो न्यूट्रल ऑक्साइड, एक तो ये हो गया, एच टू ओ बन गया, सी ओ बन गया, ऑक्सीजन कंबाइन हो रही है ना यहाँ पर नॉन मेटल के साथ। और एसिडिक ऑक्साइड भी बन सकता है, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया। तो न्यूट्रल ऑक्साइड और एसिडिक ऑक्साइड है, ये बनते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन में कहता है कि रीजन बताना है, platinum, gold, silver are use to make jewellery. इनको ज्वेलरी बनाने में क्यों यूज किया जाता है इसमें? क्योंकि ये बहुत मेलेबल है, ये डक्टाइल है और ये नोबल मेटल है, किसी के साथ जल्दी से रिएक्शन नहीं करती। मेटेलिक लस्टर भी है, काफ़ी चमक है इनके अंदर, इसीलिए इनको यूज किया जाता है। ठीक है, इनको थिन सीट की फॉर्म में, तार की फॉर्म में हम आसानी से कर सकते हैं। Sodium, potassium and lithium are stored under oil. Sodium, potassium, lithium, इनको हम ऑयल के अंदर क्यों रखते हैं? क्योंकि ये हाईली रिएक्टिव मेटल होते हैं। ठीक है, ये फायर को कैच कर लेते हैं अगर इनको खुला छोड़ दिया गया तो। Hence to protect them, prevent accidentally fire, they are kept immersed inert liquid like kerosene. तो केरोसिन जैसा जो लिक्विड होता है उसके अंदर इनको रखा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है इसमें aluminium is a highly reactive metal. Aluminium एक हाईली रिएक्टिव मेटल है, ठीक है, yet it is use to make utensil for cooking. फिर भी कुकिंग के जो यूटेंसिल होते हैं, जो हैंडल होते हैं पकड़ने के, वो बनाने में यूज किया जाता है इसमें। तो एल्यूमिनियम क्या है? गुड कंडक्टर है हीट का। To protect oxide layer present on its surface to prevent metal from further oxidation. तो उसके अंदर एक ऑक्साइड की लेयर होती है, वो लेयर क्या करती है, मेटल को दोबारा से ऑक्सीडेशन प्रोसेस होने से बचाती है, इसीलिए इसको जो कुकिंग पर्पज के लिए यूटेंसिल बनाने में यूज किया जाता है। ठीक है, carbonate and sulphide ore are usually convert into oxide during process of extraction. Carbon और ऑक्साइड और होते हैं, उनको उसके ऑक्साइड के अंदर कन्वर्ट करने के लिए एक्सट्रैक्शन प्रोसेस यूज किया जाता है। क्यों किया जाता है? तो देखो, extracting metal from oxide ore is more easier and cheaper as compare to extraction from carbonate and sulphide ore.
क्योंकि जो मेटल का उसके ओर से अलग करने का जो प्रोसेस है ना, ऑक्साइड से अलग करने का प्रोसेस, वो बहुत अच्छा है एज कंपेयर टू कार्बोनेट और सल्फाइड और से। ठीक है। You must have seen tarnished copper vessel being clean with lemon और टमरिंड। आपने देखा होगा कि जो कॉपर वेसल होती हैं उसको लेमन या टमरिंड जूस होता है उससे साफ किया जाता है। Explain why these sour substances are effective in cleaning the vessel. तो बताओ कि ये जो सोर सब्सटेंस जो होते हैं, खट्टे पदार्थ, यही जो वेसल्स होते हैं उनको साफ करने में क्यों यूज किया जाता है। तो देखो लेमन और टमरिंड जो होते हैं उनके अंदर एसिड होता है, ठीक है, और जो ये कॉपर वगैरह हो गए, जैसे कॉपर कार्बोनेट हो गया, कॉपर हाइड्रोक्साइड हो गया, यानी इनके ऊपर क्या होता है, कॉपर के ऊपर बेसिक लेयर जम जाती है, तो एसिड और बेस जब मिल जाते हैं तो वो न्यूट्रल कर देते हैं इसमें, ठीक है। Copper vessel becomes tarnished due to formation of compound like calcium carbonate, calcium hydroxide, which are basic in nature. तो कॉपर वेसल जो होते हैं वो टर्निश्ड हो जाते हैं क्योंकि उनके ऊपर जो है अलग से लेयर जम जाती है, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट की, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की, और ये सब क्या होते हैं, बेसिक नेचर के होते हैं। लेमन और टमरिंड जूस होते हैं उनके अंदर एसिड होता है और वो उन बेस की जो कोटिंग होती है उसके साथ रिएक्शन करके उसको हटा देंगे, ठीक है। मेटल और नॉन मेटल के अंदर क्या डिफरेंस है? तो देखो metal lose electron to form cation, metal electron को लूज करके कैटायन बनाती हैं, और जबकि नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन को गेन करके एनायन बनाती हैं। मेटल फॉर्म बेसिक ऑक्साइड और नॉन मेटल एसिडिक और न्यूट्रल ऑक्साइड बनाती हैं इसमें। Metal react with dilute acid release hydrogen gas, metal जो है डायलूट एसिड के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोजन गैस रिलीज करती है, नॉन मेटल ऐसा नहीं करती, ठीक है। Most of metal do not combined with hydrogen, लेकिन नॉन मेटल जो होती है ये हाइड्रोजन के साथ कंबाइन होकर कोवलेंट हाइड्राइड बना लेती हैं। क्वेश्चन 15 में क्या कहता है कि कोई एक आदमी है और वो एक सुनार बन के जाता है, गोल्डस्मिथ बन के जाता है, घर घर जाता है वो, ठीक है, और वो कहता है कि जो पुराने आभूषण हैं जो मैले हो गए हैं, जिनके अंदर थोड़ा कलर चेंज हो गया है, उनको वो ठीक कर देगा, नए बना देगा जैसे, ठीक है। तो ऐसे लालच में आकर कोई लेडी है, वो लेडी क्या करती है, अपने सारे जो गहने हैं, वो सोने के जो गहने थे वो उनको दे देती है। तो फिर जो सोनार है वो क्या करता है, जो ढोंगी बना हुआ है वो एक solution लेता है, उस solution के अंदर उनको डाल देता है, तो जो चूड़ियाँ वगैरह थी, जो कंगन थे, वो चमकने लगते हैं, नए की तरह हो जाते हैं। लेकिन अगर देखते हैं तो उनका वेट जो है वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। इससे जो है वो लेडी अपसेट हो जाती है और फिर वो आर्ग्यूमेंट करने लगती है और इसमें फिर उसको झुकना पड़ता है। तो आप बता सकते हो कि जो solution है वो कौन सा होगा? तो देखो जो solution होगा वो एक्वारेजिया का होगा, एक्वारेजिया, ठीक है। Was used by man posing a goldsmith. Aqua regia क्या है? It is a mixture of concentrated hydrochloric acid. वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड कंसंट्रेटेड है, ध्यान रखना यहाँ पर, और कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड दोनों का रेशियो है, यानी थ्री रेशियो वन के अंदर तीन अमाउंट यदि एच सी एल का है तो एक अमाउंट वहां पर क्या है, नाइट्रिक एसिड का है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन आपका है इसमें, give reason why copper is used to make hot water tank and not steel, ठीक है। कि आपने बताना है कि जो कॉपर को हॉट वाटर टैंक के रूप में क्यों यूज किया जाता है, स्टील को क्यों यूज नहीं किया जाता। क्योंकि जो कॉपर की बात करें तो copper is use to make hot water tank because copper is less reactive than steel, ठीक है। कॉपर जो है स्टील से कम रिएक्टिव है, स्टील क्या है, अलॉय है आयरन का एक, ठीक है। It does not react with hot water steam, ये हॉट वाटर के साथ रिएक्शन नहीं करता, whereas steel react with water and rust, जबकि जो स्टील है वो इसके साथ रिएक्शन कर लेगा और रस्ट बना लेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्सरसाइज के क्वेश्चन थे। अब कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में कई बार आ चुके हैं और जबकि एक्सरसाइज से अलग हैं, तो वो कौन-कौन से हैं देखो। रस्ट से रिलेटेड आपको बताया था मैंने, तो देखो व्हाट इज रस्टिंग। रस्टिंग में क्या होता है, रस्टिंग का बताया था जब आयरन को एक्सपोज किया जाता है, छोड़ दिया जाता है मोस्ट एयर के अंदर लंबे टाइम के लिए, तो उसके ऊपर ब्राउन कलर की एक फ्लैकी सब्सटेंस लग जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, रस्ट बोलते हैं। और इसी प्रोसेस को क्या बोलेंगे, रस्टिंग बोलेंगे, ठीक है। यानी आयरन को हमने खुली हवा में छोड़ दिया, नमी युक्त हवा के अंदर, तो उसके ऊपर भूरे रंग की एक परत जम जाएगी, उसे हम रस्ट कहते हैं। Rust is chemically hydrated ferric oxide, क्या बोलते हैं इसको, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड। तो फार्मूला क्या होता है, F E two O three dot X H two O. Formula आ जाता है, what is the formula of rust, तो आपने ये बताना है, ठीक है। The pure iron does not rust, pure iron के ऊपर रस्ट नहीं होता। Presence of impurities increase the rate of rusting, उस आयरन के अंदर कितनी इंप्योरिटीज प्रेजेंट होती हैं ये रस्ट के ऊपर डिपेंड करती है, यानी यही रस्ट को बढ़ावा देती है। The presence of electrolyte also increase the rusting process. जो इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट है वो भी रस्टिंग प्रोसेस को बढ़ाता है। Rate of rusting is more in salty water. यदि मान लो नमकीन पानी है तो उसमें रेट ऑफ रस्टिंग है वो ज़्यादा हो जाएगी। ठीक है, इसमें कौन-कौन सी वेज हैं जो रस्टिंग ऑफ आयरन से प्रिवेंट करती हैं? एक तो आता है barrier protection. Iron substance is not allowed to come in contact with moisture, oxygen, carbon dioxide. ठीक है, इनको इनके कांटेक्ट में न आने दिया जाए, आयरन आर्टिकल्स को मॉइस्चर, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड इनकी कांटेक्ट में डायरेक्टली न आने दिया जाए। तो उसके लिए क्या करते हैं, पेंटिंग कर देते हैं उसके सरफेस के ऊपर, ऑयल या ग्रीजिंग कर देते हैं। ठीक है, iron surface is covered with a layer of metal which is more reactive than iron. Iron surface को एक और लेयर के साथ जो है कोटिंग करवा दी जाती है जो कि उससे ज़्यादा रिएक्टिव होती है, जिसे हमने क्या कहा था, जिंक। जिंक की कोटिंग करवा दी जाती है। ठीक है, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, गैल्वनाइजेशन कहते हैं। मिनरल और गैंग, इनके बारे में आपको बता दिया गया था पहले। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में आ चुके हैं। ये केमिकल रिएक्शन है, ये भी हमारी हो चुकी है स्टीम के आयरन के साथ और वाटर के जो पोटेशियम के साथ। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है कि name of two allotrope of carbon. Carbon के एलोट्रोप कौन कौन से हैं? डायमंड है, ग्रेफाइट है, एक और होता है फुलरेंस। ठीक है, तो डायमंड और ग्रेफाइट में डिफरेंस पूछ रखा है। डायमंड हार्डेस्ट सब्सटेंस है, ग्रेफाइट कैसा है, सॉफ्ट और ग्रेसी है। ये बैड कंडक्टर है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का, और जबकि ये गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। डायमंड का मेल्टिंग पॉइंट क्या है, ज़्यादा है, और इसका मेल्टिंग पॉइंट कम है। ये ट्रांसपेरेंट है और ये ओपेक है। ठीक है, तो ये हमारे पास एलोट्रोप्स होते हैं। एलोट्रोप्स कौन से होते हैं? जिसकी प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी तो एक जैसी हो लेकिन उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी अलग-अलग हो, दिखने में वो अलग हो लेकिन अंदर से वो एक जैसे हो। फिर बात आती है रिएक्टिविटी सीरीज के बारे में। रिएक्टिविटी सीरीज कौन सी होती है? A list of common metal arrange in order of decreasing reactivity. ठीक है, एक ऐसी कॉमन मेटल की लिस्ट जो कि डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर ली गई हो, और उसको जो याद करने का तरीका है रिएक्टिविटी सीरीज का, तो बताया था मैंने, काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है।
फिर उसके बाद क्या आ जाएगा, कॉपर, मरकरी, सिल्वर, गोल्ड। ध्यान रखना ये बात है, काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, ठीक है। काशी का जो हो जाएगा ना, के से काशी, तो के आ गया, नाथ एन ए टी एच में यहाँ पर क्या आ जाएगा, सोडियम आ जाएगा, का कैल्शियम आ जाएगा, काशीनाथ का माली, माली एम ए एम में क्या आ जाएगा, एम जी आ जाएगा, आलू से एल्यूमिनियम आ जाएगा, जरा से जिंक बन जाएगा, जेड से, फीके से एफ ई फीके पकाता है, आयरन बन गया, पकाता है यानी पी बी है का मतलब हाइड्रोजन हो गया, ठीक है। तो इससे हम आसानी से रिएक्टिविटी सीरीज याद कर सकते हैं। ये ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, ये कम रिएक्टिव और ये सबसे कम रिएक्टिव, ठीक है। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर जो रिएक्टिविटी सीरीज होती है उसे क्या कहते हैं, रिएक्टिविटी सीरीज। अब बात करते हैं कि जो मेटल होते हैं लो एक्टिविटी सीरीज के अंदर उनको कैसे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उनको कैसे अलग किया जाता है। तो जो लो एक्टिविटी सीरीज में होते हैं वो मेटल ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होते हैं। The oxide of metals can be reduce to metal by heating alone. उनको हीट करके उनका ऑक्साइड जो अलग कर दिया जाता है। फॉर एग्जांपल के लिए सिनेबार एच जी एस जो कि हमारे पास एक और है मरकरी का, जब इसको एयर के अंदर गर्म किया जाता है, हीट किया जाता है, तो पहले ये मर्क्यूरिक ऑक्साइड के अंदर कन्वर्ट होगा और फिर मर्क्यूरिक ऑक्साइड को रिड्यूस किया जाता है दोबारा से हीट करके, फिर मरकरी बनेगी इसमें, ठीक है। पहले एच जी एस की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करवाई जाएगी। एच जी एस क्या हो गया, सिनेबार। एक नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, cinnabar is a ore of mercury, ठीक है। इसको हीट करने के बाद ये किस में कन्वर्ट हो गया, मर्क्यूरिक ऑक्साइड के अंदर कन्वर्ट हो गया, ठीक है। और फिर अगेन मर्क्यूरिक ऑक्साइड को हीट करेंगे और फिर मरकरी अलग हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो जाएगी। ऐसे ही कॉपर को अलग किया जाता है, क्यूप्रस सल्फेट ऑक्सीजन के साथ हीट किया, ऑक्साइड बन गया मेटल का। फिर मेटल का ऑक्साइड जो है दोबारा से गर्म किया जाता है तो मेटल अलग होगी। तो जो लो एक्टिविटी सीरीज के अंदर होती हैं उनको हीट करके आसानी से हम उनको जो है मेटल को अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात आ गई हमारी जो लो एक्टिविटी सीरीज के अंदर है उनको हम कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे मेटल को। एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है थर्मिट रिएक्शन। थर्मिट रिएक्शन कौन सी होती है?
इसके अंदर आयरन को, आयरन ऑक्साइड को एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करवाया जाता है और जब आयरन ऑक्साइड एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करता है तो वो रिएक्शन हाईली एक्सोथर्मिक होती है, बहुत ज़्यादा हीट निकलती है। Large amount of heat is evolved. This reaction is called thermite reaction. इस रिएक्शन को वेल्डिंग के रूप में यूज, जो ट्रेन होते हैं ना, ट्रेन के जो रेलवे ट्रैक होते हैं उसमें वेल्डिंग के रूप में इसको यूज किया जाता है। जैसे आयरन ऑक्साइड हो गया, इसका एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करवाया तो क्या बन गया, आयरन और एल्यूमिनियम ऑक्साइड, प्लस में हीट निकली काफ़ी, यानी it is use to join railway track और क्रैक मशीन पार्ट। जो क्रैक मशीन पार्ट होते हैं या जो रेलवे ट्रैक होते हैं उनको ज्वाइन करने के रूप में इसका यूज किया जाता है। एक और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो क्वेश्चन बनता है, कैल्सिनेशन एंड रोस्टिंग। कैल्सिनेशन क्या होता है? It is used for carbonate and hydroxide ore. इसको कार्बोनेट और हाइड्रोक्साइड ओर के रूप में यूज किया जाता है और इसको सल्फाइड ओर के रूप में यूज किया जाता है। In this ore is heated in absence या लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर। इसको लिमिटेड सप्लाई एयर के अंदर जो है हीट किया जाता है और इसको एक्सेस ऑफ एयर के, यानी इसको ज़्यादा एयर की प्रेजेंस चाहिए इसमें, ठीक है। कोरोजन, कोरोजन क्या होता है? तो कोरोजन में बताया था कि जब सरफेस ऑफ मेटल जैसे आयरन हो गई, ये कोरोडेड होता हो जाती है जब इसको हवा में खुला छोड़ा जाता है तो, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, कोरोजन कहते हैं। देखो सिल्वर ऑब्जेक्ट बिकम ब्लैक, तो ये ध्यान रख लेना कि जो सिल्वर के ऊपर कैसी कोटिंग आती है, ब्लैक कलर की, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, क्योंकि उसके ऊपर क्या हो जाता है, सल्फर को जब हवा में खुला छोड़ते हैं तो सिल्-, सिल्वर सल्फाइड है वो बन जाता है। ऐसे ही जब कॉपर जो है मोस्ट एयर के साथ रिएक्शन करेगा तो उसके ऊपर शाइनिंग ब्राउन कलर सरफेस लग जाएगा, ठीक है, यानी और वो फिर वो क्या कर लेगा, ग्रीन कोटिंग। तो ध्यान रखना कॉपर के ऊपर कैसी कोटिंग हो जाती है, ग्रीन कलर की, सिल्वर के ऊपर कैसी हो जाती है, ब्लैक कलर की। ये एक एक नंबर के क्वेश्चन बन सकते हैं, पूछे गए हैं पहले। और जब आयरन को हम खुला छोड़ते हैं तो आपको पता ही है कि ब्राउन फ्लैक की सब्सटेंस लग जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, रस्ट कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बड़ा बनता है कि जनरल प्रॉपर्टी आयोनिक कंपाउंड की कौन-कौन सी हैं। एक तो कंडक्टिविटी, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट, सॉल्युबिलिटी, ठीक है, इनसे रिलेटेड हमने देखना है, यानी आयोनिक कंपाउंड से रिलेटेड आपका क्वेश्चन एक जरूर बनने की संभावना है।
ठीक है, तो यहाँ बात करते हैं पहले फिजिकल नेचर की। तो बता रखा आयोनिक कंपाउंड की जो फिजिकल नेचर है वो कैसी होती है, सॉलिड होती है, हार्ड होते हैं। ठीक है, उसके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है between positive and negative ions. Compounds are generally brittle और break into pieces when pressure applied. जब उनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, पीस के अंदर टूट जाते हैं। ठीक है, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो इसका मतलब जब उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा है तो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी ऑब्वियसली ज़्यादा होगा। तो इनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है और हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है, क्योंकि लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए हमने जो उनके बीच में स्ट्रॉन्ग इंट्राआयनिक अट्रैक्शन जो होता है। जैसे सोडियम क्लोराइड की बात करें तो इसका मेल्टिंग पॉइंट एक हज़ार चौहत्तर होता है, बॉइलिंग पॉइंट सोलह सौ छियासी होता है। ऐसे ही lithium chloride, calcium chloride, calcium oxide, magnesium chloride, इन सब के मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट यहाँ दे रखे हैं। ठीक है, सोलुबिलिटी की बात करें तो आयनिक कंपाउंड जो है सोलुबल होते हैं वाटर के अंदर, लेकिन इनसोलुबल होते हैं जैसे कैरोसिन, पेट्रोल, इस प्रकार से। और इन्हें हम क्या बोलते हैं, सोलवेंट बोलते हैं। सोलवेंट के अंदर ये इनसोलुबल होते हैं और वाटर के अंदर ये सोलुबल होते हैं। यदि कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो ionic compound in the solid state do not conduct electricity. Ionic compound जो होते हैं सॉलिड स्टेट के अंदर वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं, because movement of ion in solid is not possible. क्योंकि आयन के अंदर जो मूवमेंट है, मतलब सॉलिड के अंदर आयन का मूवमेंट अगर देखें तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उनके बीच में गैप जो होता है वो न के बराबर होता है, बहुत ज़्यादा होता है, तो कितना मूव कर लेंगे, इनके बीच में स्पेस तो रहता नहीं है। ठीक है, क्योंकि इनका स्ट्रक्चर रिजिड होता है। ठीक है, they conduct electricity in molten state. तो ये मोल्टन स्टेट के अंदर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर लेते हैं इसमें और एक्वस स्टेट के अंदर। ठीक है, एक्वस solution हो तो कंडक्ट कर लेंगे, मोल्टन स्टेट हो तो कर लेंगे, because here the ions move freely and conduct electricity, क्योंकि उसके अंदर आयंस होते हैं वो फ्रीली मूव कर सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो है इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग ऑफ कॉपर, या फिर इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग कैसे होती है। तो इसके लिए क्या किया जाता है, देखो जो स्पेशली कॉपर को इलेक्ट्रोलाइटिकली रिफाइन किया जाता है, इस प्रोसेस के अंदर जो कॉपर को, जो इम्प्योर कॉपर होती है, इम्प्योर कॉपर को एनोड बनाया जाता है और प्योर कॉपर जो होती है उसको कैथोड बनाया जाता है। ठीक है, और एक इसके अंदर Copper sulphate solution, acidified copper sulphate solution है वो लिया जाता है एक इलेक्ट्रोलाइट के रूप में। जब इनको इलेक्ट्रिसिटी दी जाती है, एक की लगा दी हमने यहाँ और इसके साथ ये क्या लगा दी, एक सेल लगा दिया, बैटरी लगा दी, ठीक है। तो जैसे ही हमने करंट दिया इसके अंदर तो क्या होगा, जो इम्प्योर मेटल है इसके अंदर से कॉपर निकल के, प्योर कॉपर निकल के इस साल्ट के अंदर घुलना शुरू हो जाती है, ठीक है। और फिर जो प्योर कॉपर स्ट्रिप थी ये हमारी कैथोड के ऊपर, इसके ऊपर जमना शुरू हो जाती है इसमें, और जो इम्प्योरिटीज होती हैं जो वो नीचे जम जाती है, यहाँ पर एनोड के नीचे जम जाती हैं इसमें, ठीक है। और उसको क्या कहा जाता है, एनोड मड कहा जाता है, वो बॉटम के अंदर रह जाएंगे इसमें। इस प्रकार से हम प्योर कॉपर को इलेक्ट्रोलाइटिकली रिफाइन कर सकते हैं। तो ये आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चन थे जो एग्जाम के अंदर काफ़ी बार पूछे गए हैं, ठीक है, ये आपने ज़रूर करने हैं। कोई भी इसमें प्रॉब्लम आती है आपको किसी क्वेश्चन में तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर लिखें। और यदि आपने चैनल को बेटा अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सारे जो वीडियो हैं वो सबसे पहले आपको मिले। जो बेल बेल आइकन होता है उस बेल आइकन को भी आप ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि जैसे ही हम वीडियो डालेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा कि हमारे लिए ये वीडियो आ चुकी है, ठीक है। Thank you.